Welcome dear friends, आज हम लोग जो है वो एक प्रॉब्लम देखने वाले हैं जो कि सर्कुलर वाटर टैंक का डिज़ाइन का है। तो सबसे पहले जो है वो ये टू ए का प्रॉब्लम देखते हैं। तो ये वाला प्रॉब्लम देखोगे आप तो इसमें लिखा गया हुआ है कि different type of stresses develop in circular tanks and rectangular tanks resting on ground. तो इसका बीच का डिफरेंस देखते हैं। तो जो सबसे पहला डिफरेंस है वो है कि जो Circular Tank होता है उसमें हुप टेंशन होता है डेवलप्ड और टेंजेंशियल जो है वो टेंशन डेवलप्ड होता है। और जो रेक्टेंगुलर टैंक है उसमें बोथ बेंडिंग मोमेंट जो है वो horizontal as well as vertical जो है वो जनरेट होता है और यहाँ पे डायरेक्ट स्ट्रेसेस जो है वो डेवलप्ड होते हैं। तो अगर सिंपल सी बात बोले तो यहाँ पे जो सर्कुलर है, सर्कुलर वाले में hoop tension and hoop and tension and in rectangular direct stresses. Okay, अब जो है वो हम लोग आते हैं अपने बहुत ही मेन प्रॉब्लम पे और वो है design of circular RCC tank of capacity 600 metre cube resting on ground. Consider M thirty grade of concrete and four hundred fifteen F E four hundred fifteen steel और कोई भी अजम्पशन अगर हम लोग लेते हैं तो वो यहाँ पे मेंशन करना है। ओके, सो देखो इस अब प्रॉब्लम को आपको कैसे प्रोसीड करना है। सबसे पहले जो है वो इसके लिए आपको <clears throat> जो भी क्राइटेरिया है वो सभी मेंशन करना पड़ेगा। जैसे कि यहाँ पे जो है वो अगर आप जैसे जो भी आप एजम्पशन ले रहे हो तो वो सभी आपको मेंशन करना पड़ेगा। तो यहाँ पे जो एजम्पशन है कि एक्सपोजर कंडीशन या तो हम लोग सीवियर ले सकते हैं या फिर वेरी सीवियर। तो ये यहाँ पे मैं सीवियर के हिसाब से ले रहा हूँ, आप चाहे तो वेरी सीवियर ले सकते हो। इसके लिए आपको I S four five six में फिर देखना होगा कि मैक्सिमम, मैक्सिमम जो है वो grade of maximum water to cement ratio क्या होगा और R C C grade of concrete क्या होना चाहिए और सीमेंट कंटेंट। ओके, तो हमारा प्रॉब्लम में जो है वो एम थर्टी दिया गया दिया गया हुआ है, तो उस हिसाब से भी मैंने थोड़ा देखा है तो सीवियर जो है वो लाई कर रहा है। ओके, ये सीवियर वेरी सीवियर ये सभी आप I S four five six के टेबल फाइव से देख सकते हो। तो maximum free water cement ratio point four five है और minimum cement content three hundred fifty K G है। अगर आप कोड में देखोगे I S four five six में तो थ्री हंड्रेड ट्वेंटी है, लेकिन जो डिज़ाइन ऑफ टैंक्स वाला है उस I S code में थ्री हंड्रेड फिफ्टी है, इसलिए मैंने थ्री हंड्रेड फिफ्टी लिखा है। ओके, और इसके बाद जो है वो हम लोग यहाँ पे मेंशन करेंगे कि डब्ल्यू एस एम का हम लोग यूज़ कर रहे हैं। ओके, और जो भी पैरामीटर्स हैं वो सभी हम लोग I S three three seven zero part two two thousand nine से यहाँ पे जो है वो लिखेंगे। अब देखो इसमें जो है वो आप सोचोगे कि मैंने टू थाउजेंड ट्वेंटी वन क्यों नहीं लिया, तो टू थाउजेंड ट्वेंटी वन तो लेटेस्ट कोड है, लेकिन जो लेटेस्ट वाला कोड है उसमें कुछ चीज़ें मेंशन नहीं है। तो बेटर हो कि अगर आप एग्जाम में जो है वो ये दो पेज का जो है वो प्रिंट आउट निकाल के ले जाओ तो आपको लिए बेनिफिशियल होगा। मैं बता दे रहा हूँ कि I S three three seven zero part two two thousand nine का पेज नंबर टू और पेज नंबर थ्री, ये दोनों पेज को आप प्रिंट आउट निकलवा के ज़रूर ले जाना ताकि इसमें से जो है वो कुछ आपको वैल्यूज़ देखने में इजी रहेगी। ओके, तो यहाँ पे देखोगे कि आप एम थर्टी के लिए अगर मैं देखूँ तो सिग्मा सी टी की वैल्यू और सिग्मा सी बी टी की वैल्यू जो है वो यहाँ पे बहुत अच्छे से मेंशन करी गई है। तो ये सभी वैल्यूज़ आपको ले लेनी है टेबल वन से। और टेबल टू की बात करें तो टेबल टू से जो है वो आप देखोगे तो यहाँ पर आपको सिग्मा सी बी सी और सिग्मा सी सी की वैल्यू ले लेनी है। ओके, और ये सभी वैल्यूज़ आपको जो है वो अपने कॉपी में नोट डाउन कर देना है। तो यहाँ से जो है वो वही चीज़ें मैंने यहाँ पे लिखी है। और इसके बाद जो है वो आपको F E four hundred fifteen से सिग्मा एस टी की वैल्यू यहाँ पे मैं लिखता हूँ तो वो जो है वो आपको I S four five six के टेबल ट्वेंटी वन या टेबल ट्वेंटी टू से मिल जाएगी। इसके बाद जो है वो एम की वैल्यू कैलकुलेट करते हैं तो एम की जो है वो फार्मूला होता है two eighty upon three sigma C B C, तो इसमें वैल्यू मैंने पुट किया, ये एम की वैल्यू आ गई। उसके बाद के के लिए ये वाला फार्मूला होता है, ये सभी आपको याद करना होगा। ओके, एम और के का वैल्यू आपको याद करना होगा। तो के की वैल्यू जो है वो यहाँ निकल के आ गई। और उसके बाद जो है वो जे की value one minus K upon three, K J का भी आपको फार्मूला पता होना चाहिए, तो ये भी वाली, वाली भी वैल्यू आपको निकल के आ गई। फिर क्यू का फार्मूला ये भी आपको पता होना चाहिए, ये सभी आपको दिया नहीं रहेगा एग्जाम में, ये सभी आपको जो है वो याद करके जाना होगा, एम का फार्मूला, के का फार्मूला, जे का, क्यू का। ओके, तो ये सभी करस्पॉन्डिंग वैल्यूज़ आ गई, फार्मूला आपको पता होना चाहिए। अब इसके बाद जो है वो sizing of the tank. Okay, so sizing of the tank की बात करें तो देखो वॉल्यूम हमें दिया गया हुआ है सिक्स हंड्रेड मीटर क्यूब। अब इस प्रॉब्लम में हाइट भी हमें मेंशन नहीं किया गया हुआ है, तो हाइट भी हमने अज्यूम किया है। ओके, आप चाहे तो फोर टू सेवन मीटर तक हाइट एज्यूम कर सकते हो। ओके, फोर फाइव सिक्स सेवन तक, लेकिन मैंने फाइव एज्यूम किया है। ओके, और इस हिसाब से जो है वो pi by four into D square into five means एक सिलेंडर का जो वॉल्यूम होता है उसका फार्मूला लगाया और यहाँ से डी की वैल्यू आ रही है twelve point three six one, तो मैंने लिया ट्वेल्व पॉइंट फोर ऑफ डाया और height of water five metre और फ्री बोर्ड जो है वो मैंने थर्टी सेंटीमीटर का प्रोवाइड किया है। तो कुछ ऐसा डायग्राम आपको बनेगा, ये आपको ऐसा कुछ स्केच बना के दिखा देना। ओके, अब नेक्स्ट जो हमारा टास्क है वो है कि calculation of hoop hoop tension, moment and shear. तो ये आपको जो है वो I S three three seven zero part four section three के टेबल मीन्स ट्वेंटी ट्वेंटी वन के जो है वो आपको क्लॉज थ्री पॉइंट वन में मिलेगा। ओके, सो ये देखो ये वाला जो है वो I S code है और यहाँ पे आपको जो है वो यहाँ पे three point one, three point one point one tension वाला जो यहाँ दिया गया हुआ है, तो यहाँ से जो है वो आपको ये वाला फॉर ट्रायंगुलर लोडिंग वाला केस आपको चूज़ करना है। तो इसका फार्मूला आप लिख लो। ओके, उसके बाद जो है वो सीयर के लिए फार्मूला लिख लो, ट्रायंगुलर लोडिंग के लिए और मोमेंट के लिए लिख लो। ओके, अब इसमें जो है वो ट्रायंगुलर लोडिंग क्यों ले रहे हैं, तो ट्रायंगुलर लोडिंग ले रहे हैं क्योंकि जो वाटर है, ओके, तो वाटर का हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर का ट्रायंगुलर होता है। ओके, इस वजह से।
तो जब वॉल पे अगर आप देखोगे प्रेशर, तो प्रेशर जो है वो मीन्स वर्टिकल में जो है वो ट्रायंगुलर लोडिंग है, ओके। तो इस वजह से हमने जो है वो ट्रायंगुलर लोडिंग के लिए केसेस की वैल्यू जो भी आ रही है लिखी है, ओके। अब इसके बाद जो है वो नेक्स्ट हमारा आता है कि थिकनेस एज्यूम करना। तो देखो मेरा जो है वो थिकनेस जो मैंने एज्यूम किया था पहली बार वो गलत हो गया था, मीन्स फेल कर गया था, तो फिर मैंने दोबारा भी थिकनेस लिया, तो इसलिए मैं थोड़ा फास्ट में हूँ, ओके। अब ये वाला जो है वो फार्मूला आपको याद रखना है। थिकनेस मैंने लिया टू हंड्रेड एम एम, हाइट आपका मीटर में लेना है और ये वाला थिकनेस एम एम में आएगा, ओके। उसके बाद जो है वो यहाँ पे आपका मैंने जो पीछे फार्मूला लिखा था एफ टी एम और वी के लिए, तो ये टेबल वन और केस वन में अगर आप जाओगे, ओके, टेबल वन और केस वन, तो ये वाला जो है वो आपको केस देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे देखो कि ये सभी चीज़ें आपको लिख देनी है, ओके, जो भी यहाँ पे है। और इसके लिए आपको लिखा गया हुआ है कि एफ टी सी का, एफ टी सी की वैल्यू टेबल थ्री से लेनी है और जो मोमेंट है, मोमेंट की वैल्यू एम सी की वैल्यू टेबल फोर से लेनी है। तो हम लोग चलते हैं टेबल थ्री में और टेबल फोर में। तो टेबल थ्री में अगर आप देखोगे तो टेबल थ्री ये कुछ ऐसा रहेगा और इसमें जो है वो आप देखो कि हमें H square upon D T की वैल्यू रिक्वायर्ड है, ओके। तो एच स्क्वायर डी टी की वैल्यू हम लोग यहाँ निकाल लेते हैं, तो ये हमारी वैल्यू आ रही है अराउंड टेन पॉइंट जीरो एट। तो मैंने थोड़ा सिंप्लिसिटी के लिए टेन ले लिया है, वरना इंटरपोलेशन करना पड़ता, ओके। अब इसमें जो है वो टेबल थ्री में आप जाओ और टेबल थ्री में जो है वो देखो कि ten H square upon D T अगर सपोज़ करो कि आपका जैसे मेरा टेन आया, अगर आपका टेन से ज़्यादा होता, टेन और ट्वेल्व के बीच में सपोज कि टेन पॉइंट फाइव रहता, तो हमें इंटरपोलेशन करना पड़ता। तो ये जो है वो टेन यहाँ पे हमने देखा H square upon D T ten, और इसके करस्पॉन्डिंग जो है वो देखेंगे कि इस वाले रो में मैक्सिमम वैल्यू कौन सी आ रही है। तो टेन के करस्पॉन्डिंग अगर आप देखोगे तो maximum value at zero point six H आ रही है, ओके, और वो वैल्यू है zero point zero six zero eight, okay. So हमने वही वैल्यू लिख दिया, ओके। तो यानी कि एफ टी सी की value zero point, zero point zero six, zero point six zero eight, okay. Similarly हमें जो है वो एम सी की वैल्यू चाहिए, तो इसके लिए टेबल फोर को देखेंगे तो हमारा H square upon D T की वैल्यू टेन है और इसमें जो है वो मैक्सिमम वैल्यू देखेंगे तो ये आ रहा है minus zero point one zero point zero one two two, okay. तो यही वैल्यू है जो है वो हमने भी यहाँ पे लिख दिया एम सी की वैल्यू। और वी सी की वैल्यू के लिए हमें टेबल एटीन देखना होगा, तो वी सी की वैल्यू के लिए टेबल एटीन देखते हैं। तो टेबल एटीन अगर आप देखोगे सो यहाँ पे जो है वो H square upon D T की वैल्यू टेन और इसमें जो है वो बस फर्स्ट वाला जो केस है ट्रायंगुलर लोडिंग फिक्स्ड बेस, तो इसमें जो है वो टेन, टेन के करस्पॉन्डिंग zero point one five eight, तो हमारी जो है वी सी की value zero point one five eight आ गई। अब वैल्यू जो है वो फार्मूला में आप पुट करो, वैल्यूज़ आपको करस्पॉन्डिंग निकल जाएंगे। इसके बाद जो है वो हमें थिकनेस ऑफ द वॉल निकालना, थिकनेस ऑफ द वॉल जो हमने लिया है उसे चेक करना है। तो दो केसेस के लिए चेक करते हैं, एक होता है अनक्रैक्ड सेक्शन के लिए, एक दूसरा है क्रैक्ड सेक्शन के लिए। तो अनक्रैक्ड सेक्शन के लिए ये वाला फार्मूला आपको पता होना चाहिए, M upon one by six into thousand into T square should be less than sigma C B T allowable, okay. तो इसमें जो है वो वैल्यू पुट किया हमने, जो पीछे मोमेंट का वैल्यू आया था वो, और यहाँ पे देखा कि जो वैल्यू आ रही है ये लेस देन होनी चाहिए थी, बट ये ग्रेटर देन है। तो हमारा जो है वो सेक्शन जो हमने थिकनेस प्रोवाइड किया है वो सेफ नहीं है। तो हमें या तो थिकनेस इंक्रीज़ करना पड़ेगा, ओके, या फिर हमने कंप्रेसिव स्ट्रेंथ को भी जो है वो चेक करना पड़ेगा। तो ये 2.25 का भी सिग्निफिकेंट वैल्यू, अगर सपोज करो कि 2.002 आती तो मैं अप्रॉक्सीमेटली उसे 2 मान सकता था, लेकिन ये वैल्यूज़ काफ़ी ज़्यादा है, 2.25 ज़्यादा है, तो इसलिए मैं इसे थिकनेस को ही इंक्रीज़ करने का बेटर ऑप्शन समझा और मैंने थिकनेस इंक्रीज़ किया। तो अभी हमारी थिकनेस 200 mm थी, अब मैं इसे 250 बढ़ा के देखूँगा। लेकिन एक क्रैक्ड सेक्शन के साथ अनक्रैक्ड सेक्शन का भी चेक करना है। तो M equals to Q B D square, यहाँ पे जो है वो वैल्यूज़ क्यू बी की मालूम है आपको, बी जो है वो थाउजेंड लेना है पर मीटर, तो डी की वैल्यू 91 एम एम आ रही है। तो इस वाले क्रैक्ड सेक्शन से तो हमारा जो है वो थिकनेस सेटिस्फाई हो जा रहा है, लेकिन अनक्रैक्ड सेक्शन में हमारा थिकनेस सेटिस्फाई नहीं हो रहा है। तो इस वजह से ट्रायल टू में मैंने क्या किया कि वॉल थिकनेस 250 प्रोवाइड किया। अब देखो अगर आपका यहाँ पे दोनों में जो है वो वैल्यू सही आता तो आपको ट्रायल टू करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन मेरा यहाँ पे वैल्यू जो है वो सही नहीं आया, मीन्स यहाँ पे जो है वो अलाउेबल से ज़्यादा एक्सीड कर गया, इस वजह से मैंने थिकनेस इंक्रीज़ किया है। ओके, तो इसीलिए आप थोड़ा देखना कि अगर वैल्यूज़ आपकी जैसे 150 या थिकनेस प्रोवाइड कर रहे हो या 200, तो उससे ज़्यादा प्रोवाइड करना ताकि बाद में आपको ट्रायल टू ना करना पड़े, वरना आपका टाइम वेस्ट ज़्यादा होगा उस इस प्रॉब्लम में। ओके, वैसे भी ये प्रॉब्लम आपको मिनिमम हाफ एन आवर ले ही लेगा। तो यहाँ पे फिर से मैंने जो है वो वो सभी वैल्यूज़ निकाली, 250 के corresponding H square upon D T निकाला, फिर टेबल थ्री में गया तो एफ टी सी की वैल्यू, टेबल फोर में गया तो एम सी की वैल्यू, और टेबल एटीन में गया तो वी सी की वैल्यू, और उसके करस्पॉन्डिंग एफ टी, एम और वी की वैल्यू निकाला जैसे मैंने पहले निकाला था। ओके, सो इसको मैं ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूँ। सो अब जो है वो हम लोग फिर से थिकनेस का चेक किया मैंने, एम अपॉन ये सभी वैल्यू, सो ये हमारी जो है वो परमिसेबल लिमिट से लेस में आ रही है, तो ये हमारा सेफ है। ओके, और क्रैक्ड सेक्शन के लिए भी हमने चेक किया, तो क्रैक्ड सेक्शन के लिए भी देखोगे कि जो है वो वैल्यू जो आ रही है वो आ, सही है। ओके, मीन्स हंड्रेड का ही रिक्वायर्ड है और हमने टू फिफ्टी प्रोवाइड किया, तो यानी कि ये सही है। अब जो है वो इसके बाद नेक्स्ट प्रॉब्लम में अगर आप जा नेक्स्ट इसके पार्ट में जाते हैं कि check for calculation of the wall enforcement. तो calculation of the wall enforcement में अगर आप देखोगे तो इसमें जो है वो hoop tension upon sigma S T की वैल्यू हम लोग जो है वो लेते हैं। तो हमने जो है वो यहाँ पे एफ टी की वैल्यू निकाली है, तो एफ टी की वैल्यू यहाँ पे आप देखो, एफ टी की value one seventy four point nine upon sigma S T. तो सिग्मा एस टी जो है वो हमें I S four five six से मिलेगी। ओके, और वो जो है वो वैल्यू हमने लिया है टेबल ट्वेंटी वन या टेबल ट्वेंटी टू से, सो ये आ रही है one three four five point four M M square. So हमने इसके करस्पॉन्डिंग जो है वो स्पेसिंग निकाला, तो स्पेसिंग आ रही है इतनी। और लेकिन जो है वो हमें एक जो है वो और बात को ध्यान रखना होगा कि I S Three three seven zero part two को भी आपको देखना होगा। तो इसके जो है वो टेबल अगर आप थ्री पे जाओगे तो टेबल थ्री में जो है वो सब कुछ मीन्स आप जितना भी निकालते हो वॉल के लिए या स्लैब के लिए, तो उसके लिए आपको फिर ये वाला टेबल ज़रूर चेक करना है। अगर आपकी स्पेसिंग इससे ज़्यादा आ रही है तो आपको मिनिमम वही स्पेसिंग प्रोवाइड करनी है। तो जैसे यहाँ पे जो है वो मेरी स्पेसिंग देखो आपकी कितनी आई वन सिक्सटी एट, लेकिन मैं जो है और यहाँ पे मैंने बाई टू इसलिए किया है क्योंकि दोनों साइड ऑफ वॉल में हम लोग जो है वो रिइंफोर्समेंट प्रोवाइड करेंगे। ओके, सो ये हमारी जो है वो मैंने प्रोवाइड किया है twelve M M at the rate of hundred M M centre to centre. Okay, so इस टेबल से आपका जो है वैल्यू एक्सीड नहीं करना चाहिए। तो मेरी आ रही थी वन सिक्सटी एट, लेकिन मैं प्रोवाइड कितना करूँगा हंड्रेड, क्योंकि I S code में ऐसा दिया गया हुआ है। ओके, उसके बाद जो है फ्रॉम नो क्रैक बेसिस, ये वाला भी आपको फार्मूला याद होना चाहिए। ये वाला formula A A C plus minus one into A S C equal to T upon sigma C T allowable. So इसमें जो है वो ए सी की वैल्यू जो है वो हमें निकालनी है, चेक कर रहे हैं कि जो एरिया ऑफ कॉन्क्रीट है वो हमारा सही है या नहीं है। ओके, सो ये जो है वो ए सी की वैल्यू मिनिमम इतना होना चाहिए। ओके, और इसमें अगर आप वैल्यूज़ को पुट करोगे, एम की वैल्यू, टी की वैल्यू, टी की वैल्यू यानी कि जो है एफ टी सी की वैल्यू निकाले हो वो, ओके, और सिग्मा सी टी जो है वो हमने पहले ही निकाल के रखा हुआ था वो सभी। सो यहाँ पे हमारी मिनिमम जो है वो ए सी की वैल्यू इतनी आनी चाहिए, यानी एरिया ऑफ कॉन्क्रीट, और हमने प्रोवाइड किया है two thousand into two fifty, two lakh fifty thousand, और मिनिमम आनी चाहिए थी ninety seven thousand seven fifty seven, तो हमारा सेफ है। ओके, मिनिमम इससे कम ए सी आपका नहीं आना चाहिए। ओके, अब इसके बाद जो है वो मिनिमम स्टील इन्फोर्समेंट भी देख चेक करेंगे, तो इसके लिए आपको टेबल फाइव पे जाना है, इसी I S code के पार्ट टू पे, okay, three three seven zero part two पे, और यहाँ पे आपको ये, ये वाला टेबल फाइव देखना है। सो इसमें देखोगे कि फॉर ग्राउंड सपोर्टेड टैंक और लेंथ लेस देन फोर्टीन मीटर, तो यहाँ पे पॉइंट टू फोर परसेंट हमें प्रोवाइड करना है। तो पॉइंट टू फोर परसेंट अगर हम प्रोवाइड करते हैं सो हमारी वैल्यू निकल के आ रही है six hundred M M square. और हम लोग एक बार मोमेंट कंसिडरेशन से भी चेक करेंगे कि मोमेंट कंसिडरेशन से वैल्यू कितनी आ रही है। तो मोमेंट कंसिडरेशन का फार्मूला ये, मोमेंट कंसिडरेशन से ये वाला फार्मूला आपको अप्लाई करना है, M is equal to sigma S T J D into A S T. तो ए एस टी की वैल्यू यहाँ से ये निकल के आ रही है एट हंड्रेड थ्री, जो कि ये सिक्स हंड्रेड से बड़ी है, यानी कि हमारा जो है वो सेफ है जितना भी हमने प्रोवाइड किया है। और चेक फॉर सीयर की बात करें तो सीयर के लिए जो है वो नॉमिनल सीयर का फॉर्म जो हमने वी बी की वैल्यू निकाली है, तो V B okay sorry V C, V C नहीं, V into thousand upon thousand into D. Okay, ये डी कौन सी है, तो ये हमारा स्लैब का जो थिकनेस है, ओके स्लैब का नहीं वॉल का थिकनेस माइनस जो क्लियर कवर हमने प्रोवाइड किया है minus dia of bar upon two. So ये हमारी वन नाइन्टी नाइन निकल के आई, तो यहाँ से मैंने वो ही प्रोवाइड किया और ये चेक किया तो point two one four newton per M M square आ रही है। और हमने प्रोवाइड किया, हमारा जो टाउसी दिया रहता है वो I S four five six में आप देख लेना। ओके, टेबल ट्वेंटी वन, ट्वेंटी two या ट्वेंटी थ्री ऐसे ही है, नहीं नहीं उसमें नहीं है, मीन्स ये जो है वो आप देखना ए एस टी वाला जो जहाँ से टाउसी की वैल्यू कैलकुलेट करते हैं ना, वो ऐसा वाला टेबल आपको दिखाई देगा। ओके, मैं I S four five six अभी नहीं दिखा रहा हूँ, ऐसा वाला कुछ टेबल है, इसी के नीचे दूसरा एक टेबल है, ओके, जिसमें जो है वो हम लोग टाउ सी मैक्स का वैल्यू दिया गया हुआ है, तो वो अराउंड टू के आसपास आती है और ये हमारा वैल्यू पॉइंट टू के ही आसपास है, तो यानी कि वो सेफ है। ओके, टू से मैक्सिमम नहीं होना चाहिए, तो टू से लेस ही वैल्यू है, तो इसलिए ये हमारा जो है वो सीयर में सही है। तो ये जो है वो कुल है ये, ये वाले प्रॉब्लम का सॉल्यूशन। ओके, क्योंकि यहाँ पे आप देखो कि इसमें जो है वो क्या पूछा गया था, इसमें सिर्फ वॉल पूछा गया था, लेकिन मैंने जो है वो बेस स्लैब भी किया हुआ है। तो बेस स्लैब अगर आपको जानना है तो मैं एक दूसरा पार्ट इस वीडियो का बना दूंगा, लेकिन जो प्रॉब्लम आपको दिया गया था उसका पूरा सॉल्यूशन का एक्सप्लेनेशन मैंने अभी तक कर दिया हुआ है और इसका पीडीएफ आपको Telegram Group पे मिल जाएगा और एक दूसरे वीडियो में जो है वो design of base, base slab में करके आपको बता दूंगा। Okay, so thanks for watching the video and अगर आपका कोई क्वेरी हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना। Have a good day.